ओके, लेट्स सपोज अगर ये पूरी अर्थ है तो इसको हम डिवाइड करते हैं, ये आपके पास जो, जो लाइन इसको इक्वल टू पार्ट्स में डिवाइड करती है उसको हम कहते हैं ये क्या है, इक्वेटर है, ठीक है, इक्वेटर है, इसको हम जीरो लाइन भी कहते हैं, ठीक है। और जो इसको, अब इसको ये कैसे कर रही है, आपको पहले पता होना चाहिए कि आपके पास डायरेक्शंस कितनी होती हैं। देखिए ये आपके पास होती है नॉर्थ साइड, ये आपके पास होती है साउथ, ये आपके पास होती है वेस्ट एंड ईस्ट। आप इसको याद कर सकते हैं वी नवाज शरीफ, ठीक है। अब मैं इसमें कोई पॉलिटिकल इंटरेस्ट या कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं, कोई इस तरह से बता नहीं रही हूँ, सिर्फ याद करने का एक तरीका बता रही हूँ, वी नवाज शरीफ, ठीक है। अगर हम किसी भी चीज का मैप पढ़ते हैं, जब हम किसी भी चीज का मैप पढ़ते हैं तो हम उनको स्फीयर्स में ऐसे डिवाइड कर रहे होते हैं, ठीक है। ये जो लाइन, जो लाइन बिल्कुल हाफ टू हाफ में कन्वर्ट कर रही होती है, कट कर रही होती है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और साउदर्न हेमिस्फीयर में, तो इसको, इसको हम कहते हैं इक्वेटर या जीरो लाइन। और वो लाइन जो कट कर रही होती है वर्टिकली, ठीक है, इसको हम कहते हैं प्राइमरी मेरिडियन लाइन, ठीक है, पीएम लाइन जिसे हम कहते हैं। इसको आपने नजर में रखते हुए, इसको आपने जहन में रखते हुए हर एक चीज के मैप को पढ़ना होता है, ठीक है। अब हम अगर हम रट्टा मारना शुरू कर दें कि इतने कंट्रीज हैं, इतने उस कॉन्टिनेंट्स हैं, जी सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कितने कॉन्टिनेंट्स हैं, टोटल कॉन्टिनेंट्स कितने हैं? वेरी गुड, शाबाश। हम पढ़ने जा रहे हैं फर्स्ट लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट कौन सा है by means of area? Asia, very good. And second largest, second largest Africa. Last time हमने क्लास में भी पढ़ा था, Africa is the second largest continent. आज हम क्या करेंगे, मैंने आपको बताया था कि AFRICA के कितने कंट्रीज हैं, AFRICA में कितने कंट्रीज हैं, 54 कंट्रीज हैं, ठीक है, 54 कंट्रीज हैं। इसको डार्क कंट्री भी, डार्क कॉन्टिनेंट भी कहते हैं, ठीक है। फिर इसके जितने भी फिजिकल और जितने भी इसका पॉलिटिकल और फिजिकल मैप होगा हम उसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले, सबसे पहले हम चलते हैं। अब आप लोगों ने हर एक चीज को ध्यान से सुनना है क्योंकि मैंने आपको ये पढ़ाने के बाद आपका क्लास में ही एक टेस्ट लेना छोटा सा, ठीक है। मैं पहले एक बाउंड्री बनाऊंगी। आपके पास ये लेट्स सपोज एक, एक पार्ट है ये, ठीक है, ये यहाँ से अल्जीरिया से ये आपको नजर आ रहा होगा, ये मैंने बना दिया इस तरीके से, ठीक है, ये चीज हो गई।
ये। अब जो मैंने रेड लाइन, ये जो रेड रेड इसको मैंने जो इसको किया है, जिसको मैंने अंडरलाइन किया है, जिसको मैंने कवर किया है, इसमें से अगर आप देखें यहाँ पे इस तरह से ये वाला ये वाला जो हिस्सा है, अब ये आपके पास क्या बन रहा है? आपको क्या लगता है कि आपके जहन में इसको देख के क्या इमेज आता है कि let's suppose अगर मैं इतने ही पार्ट को सिर्फ कवर कर, कलर कर दूं, पूरा इसको कलर कर दूं, तो ये क्या हमारे जहन में क्या इमेज आता है? ये हमें एक ऐसा एक ऐसा इमेज दे रहा होता है जैसे कोई पपी है, ठीक है, जैसे कोई जानवर है जिसका क्या है, ये हेड है, ठीक है, और ये उसकी टांगे हैं और ये उसका बैक पार्ट है, ठीक है। तो अगर हम इसको याद करें, सबसे पहला, सबसे लार्जेस्ट जो इसके अंदर कॉन्टिनेंट के अंदर अगर हम कंट्री देखें वो कौन सा है? अल्जीरिया, ठीक है। कौन सा कंटिनेंट है? अल्जीरिया। अब आप लोगों ने मेरे साथ साथ इसको रिपीट करना है, ठीक है, आप लोगों ने मेरे साथ साथ इसको बोलना है, ठीक है। अल्जीरिया क्या है? ट्राई करती हूँ मैं, अगर हो गया तो ट्राई करती हूँ। ओके, अब वो खराब ही हो गया। ओके ओके, ठीक हो गया, अब क्लियर है। ओके, अच्छा जी, देखिए मैंने हर एक के अकॉर्डिंग चलना, मोबाइल स्क्रीन का ये क्या, ये मैं बस इसको जूम कर सकती थी और वो मैंने कर दिया। अब मुझे डिस्टर्ब ना करिएगा बार बार दरमियान में, सिर्फ समझना है आप लोगों ने इसको याद करना है। यकीन माने आप लोग दुआएं देंगे कि आप लोगों को यहाँ से जब आप जाएंगे क्लास के एंड पे तो आपको ये सारी चीजें आती होंगी और ये आपके लिए एक बिल्कुल न्यू चीज होगी, ठीक है। Let's suppose ये आपके पास एक किस तरह से एक जो इमेज बन रही है, ये आपके पास कोई पपी है, कोई छोटा सा जानवर है, कोई आ, कोई भी ऐसा एनिमल है जो कि जिसका हेड है अल्जीरिया वाली साइड पे और चद चड वाली साइड पे इसके क्या है, बैक है, ठीक है, और ये उसकी क्या है, टांगें हैं। अब देखें आप लोगों ने इसको याद कैसे करना है, हमने कोई ट्रिक्स बना के याद करना है, हमने कोई ट्रिक्स ट्रिक्स मैंने कहा था ट्रिक्स हमने फॉलो नहीं करनी, ट्रिक्स आपने पैसा ये वो इस तरीके से नहीं, लेकिन अगर उसको निमोनिक्स के साथ याद करते हैं, कोई चीज इस तरह से याद करते हैं तो आप सम टाइम वो चीजें आपके जहन में रह जाती हैं और आपको आसानी होती है बहुत ज्यादा उसको याद करने में, ठीक है। सबसे पहले सबसे लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट अल्जीरिया, अल्जीरिया को तो करने का कोई मसला नहीं है। अब यहाँ पे देखिए अल्जीरिया, अब ये वाली जो शेप है ये कैसे किसकी है, एल की बन रही है, ठीक है, ये क्या है, एल शेप बन रही है, तो ये एल, एल से क्या है, अल्जीरिया, अल्जीरिया, ठीक है, अल्जीरिया, एल शेप बन रही है, Algeria. Algeria is the largest country of Africa, African continent. इसके बाद, इसके बाद हमारे पास इससे बिल्कुल नीचे आ जाता है नाइजर, ठीक है, नाइजर। और ये जो पपेट है इसके पाँव क्या हुए, फंसे हुए हैं, ठीक है, तो इसको हमने कह दिया है कि इसके पाँव जो है धसे हुए, फंसे हुए, जिसकी वजह से ये मूव नहीं कर सकता। इसको हम क्या, इसका हम कह देंगे ये क्या है, फंसा हुआ है, फंसा हुआ है, ठीक है, फैसो, ठीक है, बर्किना फैसो, बर्किना फैसो, ये एक, एक यहाँ पे एक कंट्री है, अल्जीरिया, नाइजर, बर्किना फैसो। और ये क्या है, चढ़ के बैठा हुआ है, ठीक है, ये जो पपिट है ये क्या है, चढ़ के बैठा हुआ है, तो हमने ये वाला जो कंट्री है ये क्या होगा, चढ़ के बैठा हुआ से क्या होगा, चढ़, ठीक है, चढ़। और इसी के बिल्कुल ऊपर क्या है, लीबिया। अब मेरे ख्याल से अल्जीरिया, अल्जीरिया के पीछे क्या है, नाइजर, नाइजर के बिल्कुल जो यहाँ पे क्या है कि जो ये पपिट है वो फंसा हुआ है, तो इसको हमने कह दिया कि यह है फैसो, बर्किना फैसो। और क्योंकि ये पपिट क्या है, चढ़ के बैठा हुआ है, तो इसलिए हमने कह दिया ये क्या है, चढ़, चढ़, ठीक है, चढ़, चढ़ के बैठा हुआ है, इससे पता चल रहा है। यहाँ तक ये पांच ये पांच कंट्रीज याद हो गए, ये पांच कंट्रीज याद हो गए, अल्जीरिया, नाइजर, बर्किना फैसो, चढ़, और इसके ऊपर बिल्कुल है लीबिया। ये पांच कंट्रीज याद हो गए। ओके, शाबाश, गुड अली, गुड जिया। बाकी सब सोना नहीं है प्लीज, यकीन माने अगर आप इसमें एक्टिव रहेंगे तो आप लोगों को बहुत फायदा होगा, और अगर आप लोग एक्टिव नहीं रहेंगे तो आप लोगों को कोई फायदा नहीं है, ठीक है, फिर जितनी मर्जी जैसे मर्जी देख लें। अब यहाँ पे क्या है, Algeria, Niger, Burkina Faso and Chad. अब ये जो पपिट है ना, जब भी कोई भी चीज किसी चीज का शिकार कर रही होती है, ठीक है, अब मैं इसको रिमूव कर देती हूँ, अभी आपके जहन में एक वैसे ही इमेज रहेगा। अब इसके ना हमने बेसिकली हमने इसके तीन पार्ट्स में हमने इसको पढ़ना है, ठीक है। जो AFRICA है ना, AFRICA आपको पता होना चाहिए कि जिस दिन पहले मैंने आपको बताया था AFRICA यहाँ पे है। AFRICA ऐसा वाहिद वाहिद कॉन्टिनेंट है जो चारों हेमिस्फेयर्स में आता है, जो चारों के चारों हेमिस्फेयर्स में आता है, ठीक है। तो हम इसको पढ़ेंगे पहले इसकी वेस्टर्न साइड पढ़ रहे हैं, ठीक है, फिर हम इसकी ईस्टर्न साइड पढ़ेंगे और then हम इसकी साउथर्न साइड पढ़ेंगे। ओके, सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं इसकी वेस्टर्न साइड, और वेस्टर्न साइड के हमने अभी तक देखे हैं पांच countries, Algeria, Niger, Burkina Faso और लीबिया एंड चड, ठीक है। जो एक पपिट है वो क्या है, चढ़ के बैठा हुआ है और इसके ऊपर बिल्कुल क्या है, लीबिया। ये आपको याद रहेगा। अब आपको पता है जब भी कोई जानवर, कोई भी पपिट, कोई भी चीज शिकार करती है, शिकार के लिए बैठी होती है, तो वो क्या करती है, एकदम से एक तो चुप करके बैठी होती है और उस पर नजरें क्या करती है, फोकस करके रख रही होती है, ठीक है। कोई भी चीज जिसके ऊपर उसने अटैक करना है उस पर क्या करती है, पहले उसके ऊपर फोकस करती है और चुप से चुप करके उसको क्या कर रही होती है, घूर रही होती है और एकदम से उसके ऊपर अटैक करती है ताकि उसको क्या कर ले, वो कैप्चर कर ले। हमने सिर्फ इसको याद रखना है, याद रखने के लिए मैं आपको ये सारी स्टोरी सुना रही हूँ, ठीक है। अगर आप इसको वैसे कर सकती हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन अगर आप इसको, आपको इससे कुछ हेल्प मिल जाती है तो ये उससे भी अच्छी बात है, ठीक है। अब अल्जीरिया क्या है, ये उसका हेड है, ठीक है। अब जो ये पपिट है ना, ये वाला जो पपिट था, ये क्या कर रहा है, इसको क्या कर रहा है, घूर रहा है, ठीक है, फोकस कर रहा है, किस पे, मोर पे, सामने मोर बैठा हुआ है। तो ये इस तरफ क्या आ जाएगा हमारे पास, मोरक्को, ठीक है, मोरक्को, मोरक्को, ठीक है। इसके बिल्कुल नीचे हमारे पास आ जाता है वेस्टर्न सहारा, ठीक है, वेस्टर्न सहारा, वेस्टर्न सहारा। अब जो ये मोर है वो कहाँ पर है, वेस्टर्न सहारा में। जो ये पपिट है मोर को देख रहा है, जो कहाँ बैठा हुआ है, वेस्टर्न सहारा में। यहाँ तक याद हो गया, जो पपिट है वो मोर को घूर रहा है मोरक्को, ठीक है, किस, जो कि कहाँ बैठा हुआ है, वेस्टर्न सहारा में।
याद हो गया? और जो वो मोर है वो किस पे बैठा हुआ है? एक टहनी पे बैठा हुआ है, एक दरख्त की एक टहनी पे बैठा हुआ है और उसको, उसे हमने कह दिया कि वो क्या है? मॉरिटीनिया, मॉरिटेनिया, ठीक है। टहनी पे बैठा हुआ है, टहनी से क्या है? मॉरिटेनिया, मॉरिटेनिया। जो वो मोर है जिसको वो पपेट घूर रहा है, जो कि वेस्टर्न सहारा में एक टहनी पे बैठा हुआ है, ठीक है, टहनी पे बैठ। इसके यहाँ पे इस तरफ हमारे पास आ जाते हैं आइलैंड्स आ जाते हैं, जिसे कैप वाडे भी, कैप वाडे, और यहाँ पे जो हमारे पास आ जाते हैं वो कैनेरी आइलैंड्स आ जाते हैं। यहाँ पे ना बिल्कुल इसके सामने जो छोटे छोटे से नजर आ रहे हैं ये है हमारे पास कैनेरी आइलैंड्स, और जो बिल्कुल नीचे होते हैं ये कैप वाडे आइलैंड्स है, ठीक है। उसको मैंने जूम किया हुआ है, अभी मैं उसको नहीं करूंगी। यहाँ तक क्लियर है कि एक पपिट है वो मोर को घूर रहा है जो कि वेस्टर्न सहारा में एक टहनी पे बैठा हुआ है, ठीक है। अब जो टहनी है, जो यहाँ पे जो टहनी है, जो दरख्त है, उसको उसका ख्याल कौन रखता है और उसको देख कौन रहा है? वहां का मालिक, ठीक है, वहां का मालिक जो कि उसके क्या करता है, केयर करता है, जो कि पौधों की, जो दरख्त की क्या कर रहा है, केयर करता है, ठीक है। यहाँ तक ये सारी चीजें याद है, ये सारी चीजें समझ आ गई हैं, ये सारी चीज याद रहेगी। अभी मैंने आप लोगों को इसके सारे फिजिकल फीचर्स करवाने हैं इसके बाद, ताकि आप लोगों को ये सारी चीजें, फिर आपको फिजिकल फीचर्स करने में बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगी जब आपको ये पता होगा कि कौन सी चीज है कहाँ पर, ठीक है, बिल्कुल भी आप लोगों को इसमें मसला नहीं आएगा। आ, मैं इसको थोड़ा सा अब एक मिनट, अब मैं इसको अब यहाँ से आपको एक दफा, अब यहाँ से, अब यहाँ से स्टोरी शुरू होगी। बहुत इंटरेस्टिंग है, यकीन माने कि आप लोगों को ये भूलेगी नहीं कभी भी। अच्छा, यहाँ पे देखें, यहाँ पे हमारे पास पहले कौन कौन से कंट्रीज है वो देख लेते हैं। सेनेगल, ठीक है, गैम्बिया, गोनिया, गनी, लाइबेरिया, ठीक है, कोट डिवोर, फिर इसके बाद आ जाता है टोगो, टोगो के बाद हमारे पास आ जाता है यहाँ पे नाइजीरिया, नाइजर से नाइजीरिया, ये कोई मसला नहीं है इसको याद करना, ठीक है। फिर आपके पास कैमरून आ जाता है, ठीक है, कैमरून आ जाता है आपके पास। अब देखें एक सेनेगल, सेनेगल, सेनेगल एक सेनेगल है, लड़की है, ठीक है, एक लड़की है जो कि क्या कर रही है, गम में बैठी हुई है। एक लड़की है सेनेगल, एक लड़की है जो कि क्या गम, गैम्बिया, गैम्बिया क्या है, गम में बैठी हुई है कि जो उसकी गनी, गनी किसको कहते हैं, गनी किसको कहते हैं, गनी कहते हैं माल, रुपया, रुपया पैसा, ठीक है, रुपया पैसा। तो गनी मतलब जो एक लड़की है गम में बैठी हुई है कि उसकी क्या हो गई है, गनी गुम हो गई है, ठीक है, गनी क्या हो गई है, गुम हो गई है, ठीक है, गनी क्या हो गई है, गुम हो गई है। अब, अब यहाँ पे, यहाँ पे देखें हमारे पास एक यहाँ तक याद हो गया है सेंगल, सेनेगल, सेनेगल से वो लड़की गैम्बिया से गुम हो गई है, गनी, गनी, ठीक है, एक लड़की है जो कि क्या हो गई है, उसकी गनी गुम हो गई है। फिर इसके बाद देखें से, सेनी, अब किसी ने पूछा कि क्या तुम्हारी एक जो गनी है वो क्या एक गनी गुम हुई है, क्या एक गनी गुम हुई है? कहती है नहीं, कहती है नहीं, मेरी उसे किसी ने पूछा कि तुम्हारी क्या बीस गनी गुम हुई है? कहती है नहीं, मेरी एक गनी गुम हुई है। यानी कि फिर उसके बाद क्या आ जाता है?
गेनिया बैसो, ठीक है, गैनिया बैसो के बाद फिर एक गनी आ जाता है। एक लड़की, एक गर्ल की गनी गुम हो गई, फिर उसने कहा नहीं एक, किसी ने पूछा बीस गुम हुई है जो तुम इतना रो रही हो, इतना इतना गम में बैठी हुई है, उसने कहा नहीं मेरी एक गनी गुम हुई है। उसने पूछा कि तुमने उसका क्या करना था, उसका क्या करना था, कहती कि उससे क्या लिया जा सकता है, उससे एक सहरा लिया, सहरा लिया जा सकता है, उससे एक बेर खरीदे जा सकते हैं जो पैसों से, गनी क्या है, पैसा है, रुपया है, ठीक है, बेर खरीदे जा सकते हैं, उससे कोट लिया जा सकता है। फिर उसकी अहमियत बताती है कि उससे क्या लिया जा सकता है, सहरा लिया जा सकता है, ठीक है, बेर लिया जा सकता है, कोट लिया जा सकता है। तो गनी के बाद क्या हो गया, सेरेलियोन, सहरा, लाइबेरिया, बेरिया, बेरिया मतलब बेर, ठीक है, कोट डायोवरी, कोट, कोट, तो कोट यहाँ तक, ठीक है। अब वो लड़की परेशान बैठी थी, इसी का आगे स्टोरी को अगर हम बढ़ाएं तो वो लड़की परेशान बैठी थी कि मेरी एक गनी गुम हो गई है। किसी ने पूछा बीस गुमी, कहती है नहीं एक गनी, ठीक है। किसी ने कहती गनी का क्या, उसका क्या करना था, कहती है कि उससे क्या लिया जा सकता है, सेरेलियोन है यानी कि एक सहरा लिया जा सकता था, लाइबेरिया बेर लिया जा सकता था, कोट डायोवरी मतलब कोट भी लिया जा सकता था, ठीक है। अब क्या हुआ कि उसे, उसने किसी ने कहा कि भाई ये लो तुम अपनी, वो क्या करती है, वो उसी गम में ना, उसी गम में रोना धोना शुरू कर देती है, गाना गाना शुरू कर देती है, ठीक है, गाना गाना शुरू कर देती है। उसी गम में वो क्या करती है, बैठी बैठी गाना गाना शुरू कर देती है। फिर उसे किसी ने टोक दिया, उसे कहा बहन अपनी गनी ले लो, ठीक है, उसकी गनी उसको दोबारा क्या कर दी, ढूंढ के दे दी। क्लियर। अब वो क्या कर रही है, लड़की जो है वो परेशान बैठी थी। अब मैं दोबारा इसको रिपीट कर रही हूँ, एक सैनी गर्ल गम में बैठी थी कि उसकी गनी गुम हो गई, किसी ने पूछा बीस गनी ब्यासो, किसी ने पूछा बीस गनी गुम हुई है, उसने कहा नहीं एक, ठीक है, एक गनी गुम हुई है। गनी, एक गनी की कीमत क्या थी कि उसे क्या ले सकती थी, सहरा ले सकती थी, बेर ले सकती थी और कोट ले सकती थी, ठीक है। फिर उसी ने किस, उसे किसी ने कहा, वो उसी गम में बैठी बैठी क्या करना शुरू कर देती है, गाना गाना शुरू कर देती है, गाना गाना शुरू कर देती है। उसे कहता है, उसे किसी ने टोका, टोका यानी कि रोका उसको, टोका कि लो बहन ये गनी वापस ले लो, ठीक है, गनी वापस ले लो, ठीक है। घाना से, घाना से गाना, टोगो से टोका, ठीक है, बेनिन से बहन और इक्वेटोरियल गिनी से क्या आ जाएगा, इक्वेटर पे है बेसिकली ये, तो इक्वेटोरियल गिनी आ जाएगा। यहां तक क्लियर है, यहां तक क्लियर है। होप सो कि आपको ये चीजें समझ आ रही होंगी और याद भी हो रही होंगी। और एंड पे मैंने आप लोगों से इसमें पूछना है, फिर मैंने आप लोगों को अनम्यूट करना है, ठीक है। अब यहाँ पे ना कोई भी खूबसूरत सी प्लेस है, यहाँ पे कोई भी खूबसूरत सी एक प्लेस है, ठीक है, जिसे कोई भी चीज हम अच्छी देखते हैं तो हम कहते हैं कैमरा लाओ अब तस्वीर बनाते हैं, कैमरा लाओ इसकी एक पिक लेते हैं, तो उसी से क्या हो गया, कैमरून, ठीक है, कैमरा लाओ एक तस्वीर बनाते हैं, एक पिक बनाते हैं, इसका क्या हो गया, कैमरून, कैमरून, ठीक है, कैमरून। यहाँ तक ये सारी चीज होगी इसकी वेस्टर्न पार्ट, यहाँ से यहाँ तक ये क्या है, वेस्टर्न AFRICA है, वेस्टर्न AFRICA है। होप सो के ये आप लोगों को अच्छे से समझ आ गई होगी।
ये सारे के सारा क्या है? AFRICA, वेस्टर्न AFRICA हुआ। वेस्टर्न AFRICA के बाद हम मूव करते हैं कुछ ईस्टर्न साइड की तरफ। ईस्टर्न साइड पे अगर हम देखें, यहाँ तक, यहाँ तक अगर किसी कोई भी चीज रिपीट करवानी हो, कोई भी चीज एक दफा मैं दोबारा से बोल भी देती हूँ। हमने सबसे पहले देखा कि अल्जीरिया सबसे बड़ी, सबसे बड़ा जो लार्जेस्ट इसका कंट्री है, उसके बाद अल्जीरिया, नाइजर, ठीक है, अल्जीरिया के बिल्कुल क्या है, नाइजर है, और नाइजर, अल्जीरिया को हमने एल शेप से याद किया था, इसके बिल्कुल नीचे नाइजर है, नाइजर से नाइजीरिया बनता है, और ये जो पप, ये पपेट है वो क्या है, चढ़ के बैठा हुआ है, और इसके ऊपर बिल्कुल क्या है, लीबिया। अब ये जो पपेट है ये घूर रहा था एक मोर को, जो कि कहाँ था, सहारा डेजर्ट में एक टहनी के ऊपर बैठा हुआ था, ठीक है, एक मोरिटीना, मोरिटीना एक टहनी के ऊपर बैठा हुआ था, सहारा डेजर्ट में बैठे मोर, मोर जो कि एक टहनी पे बैठा हुआ था, और उसका, उसका रखवाला कौन था, उस दरख्त का रखवाला कौन था, एक माली था, ठीक है। फिर एक लड़की थी, सेनेगल थी, जो कि गम में बैठी हुई थी कि उसकी क्या हो गई, गनी गुम हो गई, ठीक है, गनी गुम हो गई। तो किसी ने पूछा कि क्या वो बीस थी, उसने कहा नहीं एक गनी थी। उसने कहा इसका क्या, उस एक गनी का तुमने क्या करना था, कहती कि एक गनी से बहुत फायदा है, मैंने उसे सहरा लेना था, बेर लेने थे, कोट लिया जा सकता है, तो यानी कि साइरिया लियोना, लियोन, लाइबेरिया, कोट डाइवरी, ठीक है। फिर किसी ने कहा, वो उसने क्या किया, उसी गम में बैठे बैठे गाना शुरू कर दिया, ठीक है। उसको किसी ने टोका और उसे कहा लो बहन गनी, इक्वेटोरियल गनी से अपनी गनी वापस ले लो। और ये कोई खूबसूरत सी प्लेस है जिसको हम कोई भी चीज देखें तो हम कह देते हैं कि लाओ कैमरा लाओ, इसकी एक पिक बनाते हैं। Is that clear? Western Africa clear है? वेस्टर्न AFRICA, AFRICA याद हुआ? कितने बच्चों को ये यहाँ तक याद हो गया है? कितने बच्चों को ये यहाँ तक याद हो गया? मैंने बार बार रिपीट किया जितना मैं कर सकती हूँ। कितने बच्चों को याद हो गया? जल्दी जल्दी से शाबाश, शाबाश, good good good, okay okay, very good, okay. अब आप यहाँ से कुछ सीख के जाएंगे, मेरे लिए बहुत खुशी की बात है। अच्छा, इसके बाद ये सारा था वेस्टर्न AFRICA, वेस्टर्न AFRICA। अब इसके बाद हम बात करते हैं ईस्टर्न साइड की, ईस्टर्न साइड की, जिसमें इसमें भी एक बहुत ही मजे की स्टोरी है, हम उसको देखेंगे। अब देखिए यहाँ पे ईस्टर्न, यहाँ तक ये सारा खत्म हो गया, ठीक है, यहाँ तक ये सारा खत्म हो गया। अब मैं अगर चाहूं मैं इसको करूं, सॉरी, ये देखें, अब यहाँ पे आ जाए, ये वाली साइड, ओके that's good, ये अच्छा हो गया कि ये मूव हो रहा है और जूम भी हो रहा है। अच्छा, यहाँ पे है आपके पास ये सारा आपका हो गया वेस्टर्न साइड। वेस्टर्न साइड के बाद हम बात करते हैं ईस्टर्न ईस्टर्न साइड की ईस्टर्न साइड पे आपके पास है सबसे पहले इजिप्ट। इजिप्ट में, इजिप्ट को आप शो कर दें कि इसमें क्या इजिप्ट पायरामिड है ना, आप इसको ऐसे शो कर दें, इजिप्ट पायरामिड है, ठीक है। अब यहाँ पे इसके बिल्कुल नीचे क्या है, सूडान है। अभी मैं आपको सिर्फ इसके नाम पढ़ के बता रही हूँ, तो आपने इससे परेशान नहीं होना, मैं इसके अब इसको भी ट्रिक बताऊंगी, इसे एक ट्रिक से याद करवा दूंगी। सूडान के नीचे बिल्कुल साउथ सूडान है, साउथ सूडान के बिल्कुल इस तरफ क्या है, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक, ठीक है। इसको कार्स कंट्री, कार भी कहते हैं, यानी कि Central African Republic, Central African Republic. अब इसको हम इस तरह से याद कर सकते हैं कि आपने क्या किया, साउथ से उड़ान, साउथ देखें ये साउथ से उड़ान भरी, साउथ से उड़ान भरी और कहाँ पहुंच गए, इजिप्ट पहुंच गए, ठीक है। साउथ से आप लोगों ने उड़ान भरी और कहाँ चले गए, इजिप्ट चले गए। और अगर आप नहीं जाना चाहते, बाय एयर नहीं जाना चाहते, आप जाना चाहते हैं किसी भी गाड़ी में, किसी भी कार में, ठीक है, तो आप क्या करें, आप इसको सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक को कहते हैं कार, सी ए आर। तो साउथ से कार पे चढ़ के, कार पे चढ़ के कहाँ पहुंच गए, इजिप्ट पहुंच गए, मिस्र पहुंच गए। Is that clear? South Sudan से, साउथ से उड़ान भरी और इजिप्ट पहुंच गए, और साउथ से कार पे चढ़ के इजिप्ट पहुंच गए, ठीक है। ये चीज याद रहेगी। बिल्कुल इसके साथ ही यहाँ पे ना ये शो नहीं किया हुआ, मैं एक बना देती हूँ। यहाँ पे बिल्कुल इजिप्ट के साथ ऊपर की तरफ क्या एक सिनाई पेनिनसुला, ये बिल्कुल इसके ऊपर, let me show, ये बिल्कुल ये वाला जो पार्ट है ना, ये क्या है, सिनाई पेनिनसुला है, जो कि एशिया का पार्ट, ये यूरोप में आ रहा होता है ज्यादा, यहाँ पे सिनाई पेनिनसुला, ठीक है, सिनाई पेनिनसुला इसके ऊपर है। ये एमसीक्यू में पूछा भी जाता है, ये एमसीक्यू में अक्सर पूछा जाता है, सिनाई पेनिनसुला। अच्छा, इसके बाद इसके बाद बिल्कुल अगर हम नीचे आए, इजिप्ट से नीचे आए, तो हमारे पास कौन कौन से कंट्रीज हैं। इजिप्ट से अगर हम नीचे आए बिल्कुल, तो हमारे पास यहाँ पे आ जाते हैं, इजिप्ट से बिल्कुल नीचे, यहाँ पे शो नहीं, ये बिल्कुल इजिप्ट से, ये सारा इजिप्ट है, इजिप्ट से बिल्कुल नीचे, और ये जो आ रहा है ना यहाँ पे, ये सारी ये ब्लू लाइन आ रही है, ये क्या है, नील, दरियाए नील, ठीक है, नील, नाइल रिवर, नाइल रिवर जो कि लॉन्गेस्ट है, लार्जेस्ट नहीं, longest of the world and the longest in Africa. फिर इसके बाद बिल्कुल नीचे क्या है, अरिट्रिया, अरिट्रिया के बाद है जिबूती, जिबूती के पास है इथोपिया, इथोपिया के साथ ही बिल्कुल नीचे युगांडा, कीनिया वगैरह है, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ से इस चीज को याद करवाती हूँ, होप सो कि आपको ऊपर वाली चीजें सारी याद हो गई होंगी। अब हम याद करते हैं नीचे वाली चीजें कुछ, जो कि हमारे पास आ जाता है ईस्टर्न साइड पे, जो लोअर पार्ट है।
ईस्टर्न साइड पे जो लोअर पार्ट है। और देखिएगा आप लोग जब एंड पे टेस्ट टेस्ट लूँगी मैं तो आप लोगों को काफी चीजें ये याद रहेंगी और आप लोगों को याद इससे हो जाएगा। अब इसके बाद देखें इथोपिया है, इथोपिया के बाद सोमालिया है, सोमालिया के साथ ही कीनिया है, कीनिया के जो बिल्कुल नीचे तंजानिया और ये युगांडा वगैरह आ जाता है। अब ये ना, ये वाला जो है, ये वाला अगर हम इसको इमेजिन करें ऐसे, तो ये वाला हमें, तो ये ना कुछ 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 ये देखें, ये इसको कहते हैं, याद रखिएगा, इसको कहते हैं, इसको कहते हैं हॉर्न ऑफ AFRICA, ठीक है, horn of Africa, horn of Africa. इसमें काफी ज्यादा कंट्रीज आते हैं और अभी हमने कल कल भी हमने इसको डिस्कस किया था। इसको कहते हैं हॉर्न ऑफ AFRICA, ठीक है। इसके बाद सोमालिया के बाद कीनिया, कीनिया के बाद तंजानिया, ठीक है। अब इसको ना एक डक, ये एक शेप बनती है ऐसे डक टाइप, ठीक है, डक की शेप बनती है, डक की शेप बनती है। अब आपने ना इसको ऐसे याद रखना है, आपने इसको ऐसे याद रखना है कि आपके पास जो अरिटीरिया है, अरिटीरिया, अरिटीरिया मैंने बिल्कुल इसके ऊपर बताया अभी, अरिटीरिया अगर मैं इसको नीचे मूव करूँगी तो ये वाला पार्ट खराब होगा, लेकिन कोई बात नहीं। जो ट्री है, ठीक है, ट्री है अरिटीरिया, जिबूती और इसके बाद क्या सोमालिया। एक ट्री को, एक ट्री को से, एक आरी से, एक आरी से एक लकड़ी को काटा, ठीक है, एक लकड़ी को का, को काटा किसने, माली ने, माली ने, ठीक है, आरी से लकड़ी को काटा गया किसने, माली ने। तो आरी से क्या होगा, अरिटीरिया, जिबूटी मतलब जो बूटी थी, जो वो लकड़ी थी उसको काटा किसने, माली ने, सोमाली, ठीक है, सोमाली, सोमाली ने एक आरी से एक उस लकड़ी को काटा, ठीक है। ये चीज यहाँ से यहाँ तक मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ये वाला जो पार्ट होगा ये क्या है, आरी से लकड़ी को माली ने काटा, ठीक है, माली ने काटा। इसके बाद बिल्कुल नीचे आ जाता है इथोपिया, इथोपिया के बाद आ जाता है कीनिया। अब वो जो ये वाली जो वाली ये वाली शेप है ना, इसको आपने याद रखना है कि ये डक डक टाइप शेप है। डक टाइप शेप में डक क्या है, जो गाना गा रही है बड़े मजे से, ओ पिया ओ पिया, ठीक है, कोई भी कोई भी गाना जिसमें पिया वगैरह आता है, ठीक है, तो वो आपने कोई भी कोई भी जो आपका फेवरेट सॉन्ग है आप उसमें कर सकते हैं। तो एक जो डक है वो क्या कर रही है, वो गाना गा रही है ओ पिया, ठीक है, ओ पिया एक गाना है उसको गा रही है। अब जो वो डक है उसने क्या किया, कीनिया की शर्ट्स होती है ना, जो मैच खेलने आते हैं, कीनिया की शर्ट्स होती हैं, तो कीनिया की शर्ट्स थी पहनी हुई है उसने, और नीचे उसने टार्जन के जो पत्ते, जैसे टार्जन की ड्रेसिंग होती है, पत्ते स्कर्ट जो उसकी है उसने ऐसी पहनी हुई है। तो एक इमेजिन कर लें एक माइंड में कि जो वो डक है उसने वो गाना गा रही है और उसने कीनिया के ऊपर शर्ट पहनी हुई है और नीचे टार्जन की तरह से स्कर्ट पहनी हुई है, जैसे कि वो टार्जन में क्या था कि वो पत्ते बांधते हैं, ठीक है, इस तरीके से ग्रीन उसने लीव्स बांधे हुए हैं। तो ये क्या हो गया, उस डक का एक इमेजिन हो गया। इसके साथ ये बिल्कुल युगांडा, युगांडा अब देखिए यहाँ पे जो वो लोग थे ना, यहाँ पे वो जो बिल्कुल यहाँ से वो लोग थे, जैसे ही उस लड़की को वो मिला यहाँ से, यहाँ पे हम पहुँच गए थे कि कैमरा से पिक ली थी, ठीक है। यहाँ से बाद वो उसको मतलब यहाँ पे वो गनी थी जो उसको यहाँ पे उसकी गनी थी, उसे उस किसी ने वापस कर दी। तो लोगों ने कहा कि गजब नहीं हुआ, ठीक है, गजब नहीं हुआ, गबन नहीं हुआ। गबन क्या होता है कि बुरा नहीं हुआ, शुक्र है बुरा नहीं हुआ, और उसकी चीज क्या हो गई, उसको वापस मिल गई। अब उन्होंने क्या किया, कॉन्गो मतलब गबन नहीं हुआ, कॉन्ग्रेचुलेट्स, बहुत बहुत बधाई हो, बहुत बहुत आप लोगों को मुबारक हो कि ज्यादा नुकसान नहीं हुआ। और इसी उसमें उन्होंने क्या किया, क्या किया उस, उन, उन लोगों ने उसको एंजॉय करना शुरू कर दिया, ठीक है, उसको एंजॉय करना शुरू कर दिया कि उसमें जो है उसको कॉन्ग्रेचुलेट शुरू कर दी, उसको मुबारकबाद देना शुरू कर दी। और इसी को फिर अब क्या रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, इसी को फिर Republic of Congo, Democratic Republic of Congo, यानी कि कॉन्ग्रेचुलेशंस, और सारे जो जितने भी डेमोक्रेटिक्स थे वो सारे इकट्ठे हो गए। जब वो इकट्ठे हुए, उन्होंने एंजॉयमेंट पार्टी शार्टी की, तो उससे क्या हुआ, उन्होंने गंद डाल दिया, ठीक है, उन्होंने गंद डाल दिया, तो उसको उन्होंने कह दिया युगांडा, युगांडा। उसके साथ ही बिल्कुल एक कंट्री है युगांडा, कि जब वो सारे लोग जश्न मनाने इकट्ठे हुए तो उन्होंने क्या कर दिया, गंद डाल दिया युगांडा। अब ये जो ये हमने डक टाइप जो हमने पढ़ी थी, ये डक बेसिकली क्या है, इसने पत्ते बांधे हुए थे कीनिया की शर्ट पहन के, ठीक है, इसने पत्ते बांधे हुए थे कीनिया, लेकिन जो डक के बच्चे थे ना, अब यहाँ पे दो हैं, रवांडा, ठीक है, रवांडा और बुरुंडी, रवांडा और बुरुंडी। जो अब जो डक है ना, उसके जो अंडे होते हैं ना, वो बड़े गंदे होते हैं, ठीक है। जो ये डक है ना, ये जो डक है, ये क्या करती है, ये जो डक है ये क्या करती है, बुरे अंडे देती है, ठीक है, बुरा अंडा देती है। अब जो ये डक थी, इसने क्या किया, रवांडा से अंडा और बुरुंडी से मतलब बुरा बुरा अंडा देती है, ठीक है। ये ये आप लोगों ने इसको याद रखना है। यहाँ तक समझ आ गई है? कोई ऐसी चीज जो कि कोई जो आपको याद ना, मतलब यहाँ तक, इस वाली लाइन तक, यहाँ तक आप लोगों को ऊपर से कोई भी ऐसी चीज जो आप लोगों को समझ ना आई हो, या आप लोगों को मतलब मैंने जल्दी बोल दिया और आप लोगों ने ना लिखा हो, लिख तो वैसे आप बहुत कम ही रहे होंगे, ये मुझे पता है कि गुड या। अब हमारे पास रह गई है सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ हमारे पास नीचे रह गई है southern side, southern side, southern side में हमारे पास रह गया। अब हमने इसको, ये बहुत ही आसान है, जो ये वाली साइड है ये बहुत ही आसान है, मैं सिर्फ एक पिक बताऊँगी और आपको ये सारा याद हो जा रहा है, आपको ये सारा याद हो जाएगा अभी। अच्छा, अगर मीटिंग एंड होती है आप लोगों ने भाग नहीं जाना, अभी आप लोगों को मैंने इसका फिजिकल फीचर्स इसके सारे करवाने जो कि एमसीक्यूज में आते हैं। ये तो सिर्फ एक समझने का तरीका था, ठीक है, जिसमें आप लोगों को चीजें याद करवाने मकसद था, ठीक है। तो इसमें आप लोगों ने अगर मीटिंग होती है एंड तो आप लोगों ने दोबारा से ज्वाइन करना है। ओके, अब यहाँ पे आप लोगों ने याद रखना है कि जो ये ये जो कैट थी, ये जो डक थी, इसने इसके बिल्कुल नीचे आ जाता है यहाँ पे।
मोजाम्बिक, मोजाम्बिक, इसने क्या किया, ये यहाँ तक डक थी, इसने यहाँ से आगे क्या किया हुआ है, मोजे पहने हुए, ठीक है, क्या पहने हुए, मोजे पहने हुए, मोजे पहने हुए, ठीक है, मोजे पहने हुए। अब यहाँ पे ना, यहाँ पे बिल्कुल नीचे अगर हम जाएं, यहाँ पे सबसे एंड पे होता है ये साउथ AFRICA, क्योंकि साउथ वाली साइड पे और AFRICA पढ़ रहे हैं तो ये तो याद रहेगा ही, साउथ वाली साइड पे है और AFRICA को पढ़ रहे हैं तो ये साउथ AFRICA। अब जो साउथ AFRICA के लोग होते हैं ना, ये जो साउथ AFRICA के लोग होते हैं, ये क्या होते हैं, ये नामी, ठीक है, नेमी, इसके ऊपर क्या है, नेमीबा, नेमीबिया, और इसके ऊपर क्या है, अंगोला, ठीक है। साउथ AFRICA नामी गिरामी अंग, अंग है, ठीक है। ये साउथ AFRICA जो है कि इसके जो लोग हैं वो नामी गिरामी अंग हैं, ठीक है, बहुत ज्यादा मशहूर हैं, बहुत ज्यादा मशहूर हैं। ये वाली साइड आपने ऐसे याद रखनी है कि जो इसके लोग हैं वो बहुत ज्यादा नामी गिरामी अंग हैं। इसके ऊपर अगर हम देखें दूसरी साइड पे, जो अगर ये जो है ना साउथ AFRICA के लोग, इनको जैसे ये लहसुन खाते हैं ना तो ये थू कर देते हैं, मतलब फेंक देते हैं, इनको पसंद नहीं है ना, इनको लहसुन पसंद है। और इसके ऊपर ये वाली जो साइड, ये वाला जो कंट्री है जो इस्टवानी, इस्टवानी इसका न्यू नेम है, ठीक है, इसका नाम था पहले स्वेजीलैंड, स्वेजीलैंड ना तो उसी से इसको इस्तवानी से आप याद रख लें, या जिसको जो इसका पुराना नाम था आप उससे याद रख लें। इनको ना तो बिल्कुल सब्जियां पसंद है, ना तो सब्जी से ना तो इनको सब्जी पसंद है, ना इनको लहसुन पसंद है, ये दोनों से हेट करते हैं और उसको फेंक देते हैं, लेसोथू लेसोथू। इसके ऊपर क्या आ जाएगा, स्वेजीलैंड या इस्तवानी, ठीक है। इसके ऊपर बिल्कुल आ जाता है, इनको दो चीजें पसंद है, बोत्सवाना, इनको दो चीजें पसंद है, बोथ, ये दो चीजों को पसंद करते हैं, एक तो ये जिम जैम, जिम जैम, ये दो चीजों को पसंद करते हैं, जिम्बाब्वे और ज़ैम्बिया, यानी कि जिम जैम। इनको सिर्फ जिम पसंद है, जिसे मतलब जिम पसंद है, जिम करके जैसे अच्छे खासे हेल्दी हो जाते हैं, और जैम जो कि जाम, जो इनको अच्छा लगता है, जो इनको ताकत बख्शता है, ठीक है, जो वो पीते हैं एनर्जी के लिए पीते हैं, एनर्जी ड्रिंक पीते हैं उससे पहले, तो इनको दो चीजें पसंद है। और इसके लिए इन जिम जैम को पीने के लिए इनके पास क्या होना चाहिए, माल होना चाहिए, मलावी, क्या होना चाहिए, माल होना चाहिए। जी जी इस्तेवानी है, इन्होंने ये कैपिटल लिखा हुआ है, ये इस्तेवानी है, इन्होंने इस वतैनी लिखा हुआ है, जी बिल्कुल सही कह रही हैं आप, इस्तेवानी है। अच्छा, तो जिम जैम, जिम जैम यानी कि जिम जैम पीने के लिए इनके पास क्या होना चाहिए, माल होना चाहिए। तो ये वाला जो था ना मोजाम्बिक, ये जो क्या, ये जो हमने डक पड़ी थी, इसने क्या पहने हुए थे, मोजे पहने हुए थे। तो आप लोगों का हो गया यहाँ तक सारा के सारा पॉलिटिकल मैप जो कि हमने 54 कंट्रीज को कवर किया और याद किया। होप्स हो कि अब आप उसको दोबारा देखेंगे तो आपको ये सारी चीजें अच्छे से याद हो जाएंगी। अभी आप लोग ऐसा करें, आप लोग आप ऐसा करें कि आप लोग फौरन से दोबारा से ज्वाइन करें उसको, मीटिंग को दोबारा से ज्वाइन करें।